अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, welcome to lesson number two of Google Scratch. हमने लेसन नंबर वन में हमने प्रैक्टिस किया था कि एक फ़ॉरेस्ट के अंदर एक वॉकिंग बियर जो कि आपके एक अल्फ़ाबेट ए के साथ मूव करता है और उसमें हमने साउंड भी डाली। आज के लेसन नंबर टू में हम देखेंगे कि how we can use custom character, यानी कि custom sprite हम डालना चाह रहे हैं। जिस तरह स्प्राइट मैंने पहले बताया था कि स्प्राइट बाय डिफ़ॉल्ट ये कैट एक स्प्राइट है, यानी कि जो इमेज है इसको हम यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। डिलीट करने के बाद हम यहाँ पे कोई और स्प्राइट डालना है तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट बहुत सारी ऑप्शंस हैं जिसमें कैटेगरीज हैं, ठीक है, इसको हम बाद में देखेंगे। हमने इसमें से बियर का इस्तेमाल किया था। अब हम ये चाह रहे हैं कि हम ऐसा स्प्राइट यूज़ करें जो कि हमारी अपनी कस्टम पिक्चर हो। उसके लिए प्री रिक्विजिट ये है कि मैंने arham की कुछ पिक्चर्स ली मुख्तलिफ़ स्टाइल के साथ, ठीक है, उस उन पिक्चर्स को मैं दिखा देता हूँ। ये पिक्चर्स ली और वाइट बैकग्राउंड के साथ, यानी कि आप अगर आपके पास क्लियर वॉल है आप मल्टीपल पिक्चर्स ले लें और remove B G dot com website है, उस वेबसाइट से आप जो है वो रिमूव बी जी आराम से जो है वो आप बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। अब ये तीन चार पिक्चर्स हैं जिसमें मुख्तलिफ़ स्टाइल्स बनाए गए हैं, जिसमें मूवमेंट के साथ एक ही जगह खड़े होते हुए, और इसको मैंने फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल क्या किया, इसके ऊपर से मैंने जो है वो रिमूव कर दिया बैकग्राउंड को। अब हम इसको एज आ स्प्राइट यूज़ करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल मैं क्या करूँगा, यहाँ पर मैं कहूँगा अपलोड स्प्राइट, और अपलोड स्प्राइट के बाद मैं जहाँ पर ये इमेजेस पड़े हुए हैं, फॉर एग्जांपल ये फर्स्ट इमेज ले लेते हैं। अब ये एज अ स्प्राइट के तौर पर देखें एक करेक्टर आ गया। अब ये जो बाकी इसकी मूवमेंट है इसको हमने as a separate sprite upload नहीं करेंगे, हम इसके हम कॉस्ट्यूम बनाएंगे, ठीक है, ताकि ये एक ही करेक्टर की मल्टीपल मूवमेंट्स हो जाएं। तो उसके लिए आपने क्या करना है, आपने ये स्प्राइट सेलेक्ट किया गया, उसके बाद आप जाएंगे इसके कॉस्ट्यूम के अंदर। अब ये सिंगल कॉस्ट्यूम है। अब यहाँ पर आप जो है वो इसी इमेज के अंदर रहते हुए, यानी कि इसी स्प्राइट के अंदर रहते हुए हम ये मल्टीपल कॉस्ट्यूम अपलोड करेंगे। फॉर एग्जांपल हम एक ये कॉस्ट्यूम अपलोड कर देते हैं, इसी तरह हम एक और अपलोड करते हैं कॉस्ट्यूम, इसी तरह फिर हम एक और अपलोड करते हैं कॉस्ट्यूम जिसमें किक स्टाइल आ रहा है। अब ये एक ही करेक्टर के मल्टीपल कॉस्ट्यूम आ गए हैं, ठीक है। कॉस्ट्यूम जो है वो बेसिकली आपको आपकी मूवमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो इसको और इफेक्टिव बनाया जा सकता है। जितनी अच्छी आपकी पिक्चर होंगी विद लेस मूवमेंट, तो आपकी उतना ही बेहतर एनिमेशन उसकी बनेगी। अच्छा, अब इस करेक्टर को हम बैकड्रॉप लेते हैं। बैकड्रॉप के लिए अगेन हम बैकड्रॉप भी कस्टम ले सकते हैं, लेकिन बैकड्रॉप हम फ़िलहाल इसी का लेते हैं। हम अब सर्च करते हैं और हम कहते हैं हमें कि आउटडोर जो है वो फॉर एग्जांपल ये गार्डन रॉक का मैं आउटडोर बैकग्राउंड सेलेक्ट करता हूँ। अब बैकड्रॉप के ऊपर जो है वो एक स्प्राइट आ गया जिसमें arham की एक पिक्चर है, ठीक है। इस स्प्राइट को हम नाम भी दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसका नाम दे देता हूँ arham. अब इसको मैंने मूव कराना है, यानी कि इसको इसकी एनिमेशन करानी है, तो अगेन मैं क्या करूँगा, जो हमने लास्ट लेक्चर में किया था, अब हम जाएंगे इवेंट्स के अंदर और when space bar is pressed, space को हम चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर कह देता हूँ ए और बी, एनीथिंग जो भी आप सेलेक्ट करना चाहें। ए सेलेक्ट किया हमने, फिर हमने कहा इस ए से क्या हो कि लुक्स, यानी कि इसकी कॉस्ट्यूम चेंज हो, ठीक है। ए से इसका जो कॉस्ट्यूम जो है वो चेंज हो। अब आप अगर ए की की प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि arham के मुख्तलिफ जो कॉस्ट्यूम है वो चेंज हो रहे हैं। अब हम मुख्तलिफ़ कीज़ से मुख्तलिफ़ काम भी ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम चाहते हैं कि हम ए ए से जो है वो इसके कॉस्ट्यूम चेंज करें और हम एक और इवेंट डाल देते हैं इसके अंदर, when right arrow हम क्या देते हैं, राइट एरो प्रेस की जाए तो क्या हो, मोशन लगा देते हैं इसको, यानी कि मूव करें टेन स्टेप्स फॉरवर्ड। इसी तरह हम एक और इवेंट डाल देते हैं, हम कहते हैं कि अगर हम लेफ़्ट एरो दबाएँ तो ये मूव करे बैकवर्ड। अब बैकवर्ड मूवमेंट के लिए हम क्या करना पड़ेगा, हमें माइनस टेन कर देंगे। Ten is the pixel. For example आप ज़्यादा करेंगे तो ज़्यादा मूवमेंट, तेज़ मूवमेंट होगी, कम करेंगे तो कम मूवमेंट होगी। तो अब हम इसको जो है वो, अब ये हमने बेसिक सा काम कर लिया जिसके अंदर हमने कस्टम करेक्टर डाला। तो कस्टम करेक्टर के लिए रिक्वायरमेंट क्या है कि आपकी पिक्चर आपने जो भी लेनी है वो मल्टीपल स्टाइल के साथ पिक्चर लें, जिसमें बैकग्राउंड आप एक रखें, यानी कि वाइट बैकग्राउंड ले लें दीवार के सामने होते हुए, या या क्रोमा अगर ग्रीन कलर है तो और अच्छा हो जाएगा। तो उस पिक्चर को आप रिमूव बीजी गूगल पे लिखेंगे, रिमूव बीजी डॉट कॉम से आप उसका बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। बैकग्राउंड रिमूव करने से ये होगा कि वो पिक्चर आपकी रियलिस्टिक लगेगी। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर, मेरे पास कुछ और इमेजेस भी पड़े हुए हैं स्प्राइट के, हम यहाँ से एक स्प्राइट अपलोड करते हैं, डाउनलोड्स में I think से पड़े हुए हैं ये। अच्छा, इस डायनासोर्स ये भी पीएनजी पिक्चर है। अब इसको एक और हम काम कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम इसके इमेज में जाते हैं, इसके कॉस्ट्यूम एक ही है और इसको हम फ्लिप भी कर सकते हैं। फ्लिप करने से ये हुआ है कि इसका डायरेक्शन हमने चेंज कर दी है और इसके साइज़ को हम फॉर एग्जांपल फिफ्टी कर देते हैं, नहीं बल्कि एटी कर देते हैं, ठीक है, ताकि विजिबल हो, या ज़्यादा भी कर सकते हैं क्योंकि डायनासोर है, it should be big.
ठीक है, इस डायनासोर्स को हमने बिग कर दिया। उसके बाद हम चाह रहे हैं कि arham की जो है मूवमेंट हो, जो हमने ऑलरेडी कॉस्ट्यूम इसके चेंज कर दिए हैं और हमने इसका कोडिंग भी अप्लाई कर दी है। सिर्फ हम एक साउंड लगाना चाहते हैं, हम हर कॉस्ट्यूम के ऊपर जो है वो साउंड अप्लाई करेंगे, तो हम साउंड में जाके सर्च करते हैं, इससे रेलेवेंट कोई साउंड हम देख लेते हैं। फॉर एग्जांपल वॉइस के अंदर ये साउंड बेहतर लग रहा है, ठीक है, इस साउंड को फॉर एग्जांपल हम इंपोर्ट कर लेते हैं। अब हम अपने कोड के अंदर जाएंगे और साउंड्स में जाएंगे एंड हम करेंगे स्टार्ट साउंड। जैसी कॉस्ट्यूम चेंज हो तो बीट की साउंड आए, ठीक है। अब हम देखें ये इसको अगर हम, ये हमारा गेम डेवलप हो गई है। एक छोटी सी एनिमेशन हमारे लेसन नंबर टू की है, जिसके अंदर हमने क्या किया है कि ए से जो है वो कॉस्ट्यूम चेंज हो रहा है और एरो से जो है वो ये राइट एरो से जो वो फॉरवर्ड मूव कर रहा है arham एंड लेफ्ट एरो से बैकवर्ड मूव कर रहा है। तो अब ये मूवमेंट ऐसे लग रही है कि थोड़ी सी जिस तरह के आप कोई गेम प्ले करें। So this was our lesson number two. I hope आप इसको साथ साथ प्रैक्टिस करेंगे ताकि आप जो है वो Google Scratch सीख सकें। Till then lesson number three, thank you very much. अल्लाह हाफिज़।